उत्तर प्रदेश की <clears throat> समस्या थोड़ी जटिल है।
जी।
और ये जटिलताएँ आई उत्तर प्रदेश की पुलिसिंग में पिछले दो दशकों से। जैसे किसी भी संस्था में अगर सब निरीक्षण करने वाले हो जाएँ तो वर्किंग हैंड नहीं बचते, क्योंकि जिसको निरीक्षण करना वो तो कुछ काम करेगा नहीं हाथ से, वो तो निरीक्षण ही करेगा सर्किट हाउस में जाके।
बिल्कुल।
उत्तर प्रदेश की पुलिसिंग भी, राजेश बाबू मेरी बात से सहमत होंगे, धीरे धीरे उसी रास्ते पर चली गई। आज इतने बॉस हैं, इतनी बड़ी हायरार्की है उत्तर प्रदेश पुलिस में कि राम ही बचाए, परमात्मा बचाए। Right from DGP to nodal अधिकारी, ये नया फंडा जो आया उसके बीच में एडीजी, फिर आईजी, फिर डीआईजी, फिर एसएसपी, फिर एसपी, फिर एसपी सिटी, फिर एसपी क्राइम, और उसके ऊपर से प्रभारी, जैसे मंत्रालयों में होते प्रभारी, पार्टियों में होते प्रभारी। काम किसको करना है पुलिस में? मेरा तजुर्बा कहता है निन्यानवे फीसदी अपराध समय रहते नियंत्रित हो सकते हैं अगर बीट कांस्टेबल का जो सिस्टम था पुराने समय में यूपी में, नारायण दत्त तिवारी के समय में या उससे पहले के समय में, वो पुनर्जीवित हो जाए और थाना चौकी दुरुस्त हो जाए। मैं तीन दशक से एक ही बात कह रहा हूं, ये कंप्यूटर पर, लैपटॉप पर बड़े बड़े प्रेजेंटेशन से पुलिसिंग की व्यवस्था नहीं सुधरेगी। ना, चाहे बिल्डिंग सिग्नेचर बिल्डिंग बना लो और चाहे पुराने दफ्तर में अपना काम चलाओ, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। गजरौला में नीचे, शामली में, किठौर में, गुन्नौर में कोई फर्क नहीं पड़ता। सात मंजिल की बिल्डिंग हो डीजीपी साहब की या सात सौ मंजिल की हो, उससे क्या फर्क पड़ता है? नवादा में बताओ, बरुआ सागर में, पडरौना में, वहाँ सरकार का, प्रशासन का, शासन का, सबका मतलब है थाना। क्या थाना दुरुस्त है? उत्तर है नहीं, नहीं, नहीं। थाना और चौकी दुरुस्त नहीं होगी तो व्यवस्था नहीं बनेगी। और इस कदर इसमें बाबूइज्म आ गया पुलिस में, पुलिस में सबसे कम बाबूइज्म होना चाहिए, अब इसमें सबसे ज्यादा लिखा पढ़ी घुसा दी। एडीजी, डीजी, एडीजी, डीजीपी, एडीजी को चिट्ठी पे चिट्ठी ठोके हुए हैं, एडीजी ठोके हुए, आईजी को आईजी, डीआईजी को डीआईजी, एसपी को, और दे चिट्ठी दे चिट्ठी, जीमेल जाम कर दिया पूरा, रिजल्ट कुछ आ नहीं रहा। बीस साल की ये गाथा है उत्तर प्रदेश की पुलिस की।
राजेश बाबू जब नौकरी में होंगे तो इनको याद होगा, ऐसी व्यवस्था थी कि दरोगा थाना इंचार्ज को रोज सुबह ब्रीफ करता था जाके। थाना इंचार्ज उससे पूछता था, भाई क्या मसला चल रहा, कौन कौन से केस है हमको बताओ। तत्काल हाथ के हाथ निर्देश देता था, कहता था जाओ ऐसा करो। वो व्यवस्था खत्म हो गई। थानेदार से सीओ नहीं मिल रहा, सर्किल ऑफिसर रोज एसएसपी को ब्रीफ नहीं कर पा रहे। एसएसपी साहब कहां हैं? वो पिछले पंद्रह साल से राजनीतिक लोगों की सेवा ज्यादा कर रहे हैं, सेवा टहल में भी रहते भाई, उनकी भी मजबूरी है। क्या वो गुलदस्ता डिपार्टमेंट भी है एक, कि फला आ गए, फला जा रहे, फला शहर से गुजर रहे, फला शहर में इंटर कर रहे, तो सीमा पहुंचो वहां तुरंत जूता खड़का बोलो जय हिंद, और तुरंत एक गुलाब फूल गुलदस्ता और माला वगैरह सब व्यवस्था करो।
बिल्कुल।
तो क्राइम रिव्यू कहां हो रहा? नहीं, परिपत्र जा रहे हैं। ये पचास घटनाएं हमने गिनाई, पांच सौ भी गिना सकते थे। ये एडीजी डीजीपी से नहीं सुधरने वाली थी और सुधरी भी नहीं। दरोगा और इंस्पेक्टर काबिल होते तो व्यवस्था सुधर गई होती, या जो प्रभारी गण है पुलिसिंग में वो लोग नीचे वालों से रोज रिपोर्ट ले पाते, उतना समय निकाल पाते। एक बात कह के बहस पे जाऊंगा, मुजफ्फरपुर दंगा हुआ, राजपाल कश्यप की सरकार थी पार्टी की। मैं उस दंगे की जड़ में गया, बाद की बात छोड़ दो, कितने लोग मारे, कितने विस्थापित हुए, सपा बसपा भाजपा कांग्रेस ने क्या किया वो छोड़ो। वो दंगा कहां से पैदा हुआ पता है? उस इलाके को कोई आदमी यहां बैठा नहीं, इसलिए मैं उसको थोड़ा बताता हूं। एक गांव है कवाल, वहां लड़की छेड़ी एक वर्ग के लोगों, लड़कों ने। वो लोग रिपोर्ट लिखने लिखवाने गए, दरोगा ने रिपोर्ट नहीं लिखी और गाली देके भगा लग दिया, बोले भग जाओ हट। वो थाने से निकले गांव वाले भाई बंधु, और जो छेड़ने वाले थे उनका भाग्य खराब, तो मिल गए, मिल गए तो ठोक दिया, ठोक दिया तो फिर उधर से भी रिटेलिएशन हुआ और वो तब्दील हो गया मुजफ्फरनगर दंगा, जो इतिहास में दर्ज हो गया। एक दरोगा अगर कवाल में काबिल किस्म का तैनात होता तो वो दंगा नहीं होता। बाद में रोके नहीं रुका वो अलग कहानी है, लेकिन दंगा होता नहीं।